इंगोरिय थाना के अंतरगत ग्राम गुलाब खेडी निवासी मोहन गट्टू सीह भील उम्र पेती साल निवासी गुलाब खेडी ने अग्यात कारणों के चलते स्वयम के हाथ से ही कुलहाडी मार कर अपने हाथ के पंजे को शरीर से अलग कर एक कमरे में लेट गया जहां उसकी स्वयम की माता भगवनत बाई के घर पर पहुशने पर जहां मोहन सीह भील को खून से लगपत देखा माता के चिलाने पर अडोस पडोस के लोग एकत्र होये और हंडेट डायल को बुलवाया मोके पर गये सोदागर जाट ओर डायल हंडेट के पाइल लेट नवरासीह ने घायल मोहन सीह को डायल हंडेट में डाल कर सीविल अस्पताल इंगोरिया लाए और 108 एम्बुलेंस से सीविल अस्पताल उज्जेन रेफर किया गया मोहन के कटे हुए हाथ की कलाई के साथ एम्बूलेंस से सीविल अस्पताल उज्जेन रेफर किया गया फिलाल उसकी इस्तिती को कुछ कहा नहीं जा सकता है बढ़ नगर से सांतिलाल परमार की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें